Yes, hello people, I believe you're doing great and I welcome and appreciate your presence in Cuckoo's Study Lab.
Exam series में जो हमारे पास आज का जो टॉपिक है वो है Economy and State Behaviour. जैसे International Relations पार्ट वन में ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट के एग्जाम में ये क्वेश्चन एग्जामिनर ने पूछा था कि कैसे Economy स्टेट के बिहेवियर को शेप करती है। तो इस लेक्चर को समझने के लिए जो हमारे पास रेफरेंस है या इस क्वेश्चन के लिए जो रेफरेंस आप प्रोवाइड करेंगे पेपर में, वो रिचर्ड हेस की एक बुक है Foreign Policy Begins at Home, जिसमें रिचर्ड हेस कहते हैं कि ये जो किसी भी स्टेट की जो Foreign Policy है उसकी इफेक्टिवनेस और इसकी उसकी एफिकेसी डिफाइन होती है बाय इट्स इंटरनल सिचुएशन। ठीक, अगर वो एक स्टेट इंटरनली स्ट्रांग है, अगर उस स्टेट के जो नेशनल्स हैं वो अगर प्रॉस्परस एंड उनकी जो वेलफेयर जो है ना वो, या उनके जो इंडिकेटर्स सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो अगर अच्छे हों तो ओवरऑल उस स्टेट की जो Foreign Policy है वो ज़्यादा इफेक्टिव रहती है। ठीक, सिमिलरली एक इंडियन डिप्लोमेट अपनी एक बुक में लिखते हैं कि it's not diplomacy rather it's economy that adds wings to foreign policy. तो इन दो स्टेटमेंट से हमें यह समझ आ गया कि yes, there is an inextricable relationship between foreign policy and economy of a state. In fact, it's economy that shapes a, a foreign policy or external orientation of a state and not the other way around. अब अगर हम बात करें कि कैसे बिहेवियर शेप करते हैं Foreign Policy की, तो आप लोग अब सोचें कि पाकिस्तान की अगर बात कर लें, पाकिस्तान में हमारे पास जो मैसेस हैं या जो सिटीजनरी हैं या नेशनल्स हैं, अगर वो प्रॉस्परस हों, सेल्फ सफिशिएंट हों और फाइनेंशियली साउंड हो, तो उस केस में आप लोग आप लोगों को पता है कि वो उनके अंदर टॉलरेशन का जो एलिमेंट है वो कंसोलिडेट होगा। ठीक, क्योंकि पाकिस्तान एक पॉलीग्लोट है, एक मल्टी एथनिक जो है ना वो एक नेशन है, तो यहाँ पे अगर डिफरेंट इथनिसिटीज़ के बीच में एक दूसरे को टॉलरेट करने की कैपेसिटी हो उनके पास, उसके बाद म्यूचुअल कोएग्जिस्टेंस की जो एक नोशन होता है, अगर वो यहाँ पे एग्जिस्ट करे तो उस केस में पाकिस्तान इंटरनली जो है ना वो स्ट्रॉन्ग होगा। ठीक, अगर पाकिस्तान इंटरनली स्ट्रॉन्ग होगा तो आप लोग ये समझें कि जो फॉरेनर या जो फिफ्थ जनरेशन टेंडेंसीज हैं या हाइब्रिड वॉरफेयर की जो टेंडेंसीज हैं वो पाकिस्तान के अगेंस्ट ऑपरेट नहीं कर पाएंगी। ठीक है, क्योंकि हाइब्रिड जनरेशन वॉरफेयर एक ऐसी हमारे पास नोशन है वॉरफेयर की जिसमें एक्सटर्नल पावर्स और प्रॉक्सीज किसी भी स्टेट या टारगेटेड स्टेट की जो वल्नरेबिलिटीज हैं उनको एक्सप्लॉइट करते हैं। ठीक, उस स्टेट यानी टारगेट स्टेट की जो डिसग्रंटल्ड जो फैक्शन ऑफ सोसाइटी है उनको डिप्लॉय करते हैं against the rid of that state. अब अगर पाकिस्तान की आवाम अगर प्रॉस्परस हो, उनकी उनका जो एक फाइनेंशियल उनकी या उनकी जो स्टैंडिंग है वो अगर अच्छी हो तो उस केस में कोई भी प्रॉक्सी are कोई टेरर एलिमेंट उनको एक्सप्लॉइट नहीं कर सकेगा, ठीक। तो इस पूरे प्रोसेस से जो अवाम में जो एक पैट्रियोटिज्म का जो एक एलिमेंट है वो फर्दर फोर्टिफाई होगा और अवाम जो है ना वो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं, be they are domestic or external, उनके लिए ग्रेटर रैली, सपोर्ट रैली करेंगी, ठीक। तो इस सबसे ओवरऑल पाकिस्तानी जो ऑफिशियल्स हैं उनका जो कॉन्फिडेंस एंड मोराल है वो बूस्ट होगा, ठीक। तो अब जब डोमेस्टिकली एक कंट्री स्टेबल हो तो उसके आउट, आउटर जो, जो ओरिएंटेशन है, एक्सटर्नल ओरिएंटेशन, वो कैसे अच्छी होगी? देखें आजकल के दौर में ये इकोनॉमिक जो है ना वो सेल्फ सफिशिएंसी ही है। सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं जिनके थ्रू या जिनको एज अ स्केल यूज करती हैं एक्सटर्नल पार्ट्स और एक्सटर्नल जो हमारे पास ग्लोबल पब्लिक है उस स्टेट के बारे में नैरेटिव बिल्ड करने के लिए किसी भी पर्टिकुलर स्टेट की इंटरनल डायनेमिक्स को कंसिडर करते हैं। क्योंकि आजकल हम पढ़ते हैं कि ग्लोबलाइजेशन और इमेजेस का दौर है, ठीक। किसी भी स्टेट के का इमेज जो है ना वो उसकी इकोनॉमिक बेस के थ्रू बनाया जाता है, सही। तो अब जब किसी कंट्री का इमेज अच्छा हो, किसी कंट्री का सो कंट्री का अगर सॉफ्ट इमेज अगर अच्छा हो तो उस केस में जो ग्लोबल पब्लिक है वो ये डिज़ायर रखेगी कि, कि उनकी जो कंट्री है वो उस पर्टिकुलर स्टेट के, स्टेट के साथ अच्छे रिलेशंस को कल्टीवेट करे, ठीक है, अच्छे रिलेशंस को कल्टीवेट करे ताकि वो यहाँ विजिट करें और यहाँ के जो नेशनल्स है वो वहाँ विजिट करें, ठीक है। क्योंकि ग्लोबलाइजेशन ने नेसेसिटेट किया है कि जो पब्लिक है, ग्लोबल पब्लिक, वो लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ को डिस्कवर एंड हंट करने के लिए अक्रॉस the globe move करते रहते हैं, ठीक। तो ये हमारे पास सर्टेन प्रियम्बल था, एक प्रियम्बल था इस टॉपिक पे। अगर हम अब प्रॉपरली अगर चलें कि कैसे Foreign Policy जो है ना वो State Behaviour को शेप करता, करती है, तो पहला जो पॉइंट यहाँ पर हम लिखेंगे कि economy provides broader options to execute foreign policy. जैसे इंडिया पाकिस्तान की बात करें कि क्यों इतने टाइम, मतलब पाकिस्तान और यूएस का रिलेशन 1947 से लेके टिल 9/11 तक एक स्ट्रेटेजिक नेचर का समझा जाता था, लेकिन एकदम से यूएस ने जो है ना वो अपनी जो उसकी ओरिएंटेशन थी वो चेंज की और इंडिया को ऑप्ट किया as its strategic partner and not Pakistan. उसकी वजह सिर्फ यही है कि इंडिया की जो Economy है, इंडिया की जो मार्केट है या इंडिया की जो इंडिजिनस मार्केट है वो बिजनेस फ्रेंडली होने की वजह से ही यूएस ने वहाँ इंडिया का जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है या इंडिया की जो मार्केट की जो उसकी जो वाइब्रेंसी है, वाइब्रेंट मार्केट को उसने प्रायोरिटाइज किया, जबकि पाकिस्तान के केस में हमारी जो डोमेस्टिक मार्केट है वो इतनी वाइब्रेंट नहीं है। एक तो ऐसे इसी वजह से यूएस ने पाकिस्तान की जगह इंडिया को ऑप्ट किया। अगर आगे चले जाएं तो economy helps rallying domestic support, जैसे हमने ऊपर बात की, अगर Economy अच्छी होगी तो उस केस में एक पर्टिकुलर स्टेट के जो नेशनल्स हैं वो उनका वेलबींग जो है ना वो वेलबींग इंश्योर होगा। अब जब वो प्रॉस्परस होंगे, ठीक, उनके जो सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो अच्छी अच्छी होंगी, तो उस केस में वो नेशन और उस उसके बीच में जो नेशनल्स हैं उनके बीच में एक ट्रस्ट का रिलेशनशिप होगा और वो सिटीजनरी अपने गवर्नमेंट की पॉलिसीज को बैक करेंगे। नेक्स्ट, Economy boost confidence of decision makers. अब हमें ये पता है कि Economy जो है ना, अच्छी Economy या सस्टेनेबल Economy जो है ना, वो फॉरेन पॉलिसी के लिए जो ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं उनको ब्रॉडन करती हैं। ठीक, जैसे चाइना की बात करें, चाइना ने काफ़ी टाइम एक आइसोलेशन की मोड में था, लेकिन एकदम से ही जो ना वो चाइना एक ग्लोब, ग्लोबल स्टेज पर एक इन्फ्लुएंशियल प्लेयर के तौर पे सामने आ गया है। इसकी वजह सिर्फ यही है कि चाइना की जो Economy है उसकी ग्रोथ ने उसको इस पोजीशन पर लेके आए हुई है ग्रोथ कि चाइना अब ओपनली जो है ना वो प्ले कर रहा है ग्लोबल फ्रंट पर। आगे चलें, Economy helps gaining more currency in foreign audience, जैसे ऊपर हमने बात की। Similarly economy ameliorates images of a state, बात कर चुके हैं। Next, economy enhances influence in state role, जैसे कि इंडिया की Economy अच्छी है तो इंडिया का जो रोल है ग्लोबल हमारे पास जो, ए, सिनेरियो में जो रोल है इंडिया का वो ज़्यादा है या बढ़ रहा है, या इंडिया इन्फ्लुएंशियल होता जा रहा है due in part to its economic growth. इसी तरह अगर बात करें economy helps secure national interest, China की बात करें, इकोनॉमिक डिप्लोमेसी के थ्रू चाइना ने जो है ना वो अपने इंटरेस्ट को फर्दर किया और उनको अटेन किया। ठीक, last point, it's economy that stitches the bonds of interdependence and thereby reduces mistrust and suspicion between states. तो ये सर्टेन पॉइंट्स थे हमारे पास जिनके थ्रू हम ये क्लेम कर सकते हैं या एग्जामिनेशन में अपने आर्ग्यूमेंट्स को सब्सटैंशिएट कर सकते हैं कि yes there is a close link between economy and state behaviour.
So this is all for today, people. If you got any confusion related to this topic, please let me know about your issues through your comments. I will address them in my next lecture. Thank you very much.